जै श्री राम आकां से उतर करके अपनी जन भूमी पर विराजमान होगे हम सब लोगों को अपनी आखों से देखने को मिलेगा जै श्राम मैं पाउन यादव आयोद्धा से अभी हम आयोद्धा के बालू घाड पे हैं और आपको पता है कि आयोद्धा में 22 रिकोर प्रभु शीराम जी के मं हो रहे हैं तो वह चीज हम आपको दिखाने लेगा रहा हैं आयोद्धा के बालू घाड पे आपने इससे पहले जगद्गुरु महराज राम भद्राचार जी का देखा होगा आपने पूरा सेटप देखा कि सरीके से वहां पर लग रहा क्या तैयारियां चल लिए हैं आज म हम आपको दिखाते किस तरीके से बनना है और यहां पर टैंसिटी भी बनकर तयार हुआ है जो कि शर्यों नदी किनारे बना हुआ है तो अभी इधर साइड यह आप देख रहे हैं यहां पर रोदफशे को गरा होगा राम नाम जप होगा इधर साइड में और यह साइड अब बनकर तयार हो रहा है 22 तारीक के लिए पुरी आयुद्ध्या की जो है वैवस्था किस तरीके से हो रही है 22 प्राणतर तिष्टा की तयारिया किस तरीके से आयुद्ध्या में चल लिए वो चीज़ मैं आपको दिखाने की कोसिस करता हूं बार-बार अपने वीडियो क अगर वीड़ा अच्छी लगे तो लाइक शेयर भी सस्क्राइब कर लिया करिएगा तो चले हम आपको पूरा दिखाते किस तरीके से हमारे पीछे जो देख रहे हैं किस तरीके से बनाया गया है किस तरीके से दिखता है और हम आगे हैं उस जगा पर 108 हमन कुंड होने वाले यहां पर बनकर तयार हुए है और इससे पहले मैंने अपडेट दिया था यहां के बारे में जब इसका निर्माण किया जा रहा था इस मंडब का निर्माण पूरा चला था यह बीच का है और दिखिए इधर साइड में भी इसी तरीके से हमन जो है यहां पर 22 तारीक के लिए होंगे और यह जो है बहुत ही जल्दे तयार हो जाएगा इसका डेट करा जो है मैं आपको बता दूँगा और कब से यह तयार हो रहा हो भी मैं बता दूँगा तो अभी आप दिखोए यह बीच का है यहां का और इसी तरीके से यह पूरा मंडब जो है बनकर तयार हुआ है उधर साइड जो है टेंट सिटी बना हुआ है हमारे लेफ्ट हैंड साइड में ओभी हम आपको चलके दिखाते हैं और अगर जिसके पास कार्ड रहेगा यहां का वही आ सकता है कुछ ऐसा भी नियम ह है यहां के क्योंकि काफी ज्यादा सिक्योर्टी है बहुत ज्यादा तो उधर भी चलते हैं टेंट सिटी जो है ओभी हम आपको दिखाते हैं तो आपको मैंने दिखाया कि जहां पर यह पूरा रूद अभिशेग होगा और राम नाम जफ होगा यह कुछ इस तरीके से यहां बनकर पूरा तयार हुए है और जो हमन कुंड है वो टोटल जो है 108 बनकर तयार हुए है और इसी तरीके से जो है जगत गुरु राम भद्रचार जी के जो कुंडी है वो वोhr एक हजाराथ है To इसी तरीके से बहुत सारे जो है यहाँ पर निर्माण क्ये जाते आप लाइन वाइस देख सकते होगना यह इधर से आप पूरी याइन देखेंगे इधर यह आप देख साइट पूरी देख रह vais ये पूरा जो है ये बनाया जा रहे है देखे पूरा और पूरे धोरा लेहार ह है हर जगहां पर आपको दिखते अभी मैं इसके बाद Tent City भी दिखाता हूँ और यह आप पूरा बालू पर किस तरीके से पूरे बालू पर यानि नदी के किनारे पूरल लगके तयार हुआ है अभी आप देखंगे पूरा इधर साइड से हम आए हैं और हमारे इधर साइड देखिए यह जो आप देख रहे हैं यह में सेंटर है इस पूरे जो राम नाम जप होगा और यहां पर जो है रूद्र शेग अगरा किया जाएगा यह कुछ इस तरीके से यहां पर बनाए गए हैं यह सेंटर आप देखो और यहां पर भी आप देखेंगे तो सामने आपको पूरी जंडी जो है पूरी दिख जाती है और इधर साइड में भी आपको पूरा जो है निर्माड देखिए किस तरीके से हुए हैं तो इसी तरीके से अयोद्धा में बहुत सारे निर्माड भी चलने हैं आपने अयोद्धा के डेबलेमेंट भी देखे होंगे राम मंदिर के वज़े से बहुत सारे निर्माड किये जा रहे हैं बहुत सारे चेंजेस आए हुए हैं जो पहले कभी नह जाएंगे सच बतारे हैं ऐसा होगा हर चारों तरफ हवन होंगे राम नाम जप होगा और पूरा ये भक्ति में पूरा जो है आयोध्या इसी तरीके से रहेगा और कौन-कौन आयोध्या आना चाहता है प्लीज कोमेंट करिएगा जैश्रम माराजी 22 तारीक को लेकर क्या तयार का निर्मान किया जिसका नाम है राम जनभूमित तिर्थ छेत्र उसकी द्वारा भब राम लला के मंदिर का भूम पूजन शिलान्यास 2020 में पांच अगस्त को मोदी जी ने भूम पूजन शिलान्यास किया तब से मंदिर का निर्मान प्रारंब हो गया है आज मंदिर बनकर प्रतम फ्लोर जो ग्राउन फ्लोर है वो तैयार हो चुका है राम लला का गर्भगरी जहां राम ने जन मिलिया था वहां पर स्वर्ण सिंहासन बन रहा है और स्वर्ण की दीवालें बन नहीं है स्वर्ण सिंहासन पर स्वर्ण कपाट के अंदर राम लला 22 जनवरी को भारत के माननी प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी के करकमनों के द्वारा प्रान पतिष्ठा होगी और भगवान अस्थापित होगी हम सभी अजोध्यावासियों को नहीं संपुन विश्व के सनातनी हिंदू को प्राप्त हो रहा है जिसकी कलपना हमारे पुझ महंत अवेदनाज जी ने राम जनभूमि मुक्तियक ज्यसमिति के माध्यम से किया था आज उनकी कलपना साकार हो रही है असोख सिंगल जी ने आच परहमंस राम चंद्रदाजी महराज इन लोगों ने जो कलपना किया था उस कलपना को 22 जनवरी 2024 को साकार होते हुए हम लोग अपनी आखों से देखेंगे आज मुझे बड़ी प्रसंता है कि राम लला के प्राकट त्योत्सव 14 जनवरी को होने जा रहा है जिसका मैं अध्य प्रारम किया है और यहां यग्य 14 जनवरी के बाद प्रारम होगा 25 जनवरी तक चलेगा इस यग्य में हमारे देश के कोने कोने से लोग आ रहे हैं नेपाल से 21,000 नाम जापक लोग आ रहे हैं मदबरदेश से राजस्थान से बिहार से उत्तर प्रदेश से और जमू कस्मीर से दिल्ली से लाखों की संख्या में लोगे हां आएंगे और मैं निमेदन करूँगा अपने योगी आधितनाज्य से उत्तर प्रदेश के मुख मंत्री जी से कि वो भी 17 तारी को इसमय मिले तो प्रथमा होती उनके करकमनों के द्वारा हो और भान्नी प्रधान मंत्री भार अपनी अखंड तवस्या के द्वारा भगवान राम नला को प्रसंद किया है उनके द्वारा आयोजित स्रीशीता राम नहां महा यग में अवस्य उपस्थेत रहें ये मेरा निवेदन है आज हम सभी अजोध्या वासियों को नहीं संपूर्ण देश के हिंदूं को सनातनिय को गौरब कानभव हो रहा है कि त्यागी जी ने पने तवस्या के बल पर देश के कोने कोने से लोगों को बोला कर इतना मंगल में दिब्वे भब्वे आयोजन किया है इस अलोकिक आयोजन को देखकर अलोकिक भगवान राम के 22 जनवरी की प्रानपतिष्ठा को देखकर ऐस करके अपनी जन भूमी पर विराजमान होंगे हम सब लोगों को अपनी आँखों से देखने को मिलेगा आज हम इस महायज्यका निरिक्षण करने के लिए आए हैं कैसा दिब्व एग्यमंडब बना हैं कैसे दिब्व कुंड बने हुए हैं कैसे नाम जापकों के लिए जो प आत्मा बल पर भगवान राम के नाम के जब के प्रभाव से दुनिया के लोगों को राम नाम महा यग जदेखाने के कृपा करें बस इनी सब्दों के साथ आज मैं आत्मा नंदा स्त्यागी जी महाराज को बहुत धन्यवाद देता हूं जैस्री राम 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 झाल झाल आप देखेंगे शर्यों किनारे किस तरीके से टेंसिटी बनकर तयार हुए हैं अभी आगे इधर साइड पूरे टेंसिटी बनी हैं थोड़ा समय दिखाता हूं देखेंगे यहां पर किस तरीके से टेंसिटी जो है पूरे बनकर तयार हुए हैं यह है अयोदा की टेंसिटी औ और शहिरीयों नदी किनारे आप पूरा देख सकते हो, पूरा किस स्रीके से बन कर ये तयार हुआ है। तगडे में शेरियों नदी किनारे और इसी तरीके से टेंट सेटी पूरा बनकर तयार हुए हैं और आपने महराज जी का वाइट सुना कि चौदा तारिक से सुरूफ होगा चौदा या पंदरा से और पच्चिस तक यह पूरा चलना है महायग और राम नाम और रूद रपशेक और इधर साइड में दिखाता हूँ यहां पर भी आपको पीछे भी टेंट सिटी जो है पूरा बना दिख जाएगा इधर साइड यह आ नदी के टत पर तो बताना भाई यह कैसे लगी यह वीडियो ठोटी सी वीडियो थी अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब के लिए बाए बाए टेक केर बोले जैश्री राम जाज़ दादम